Vande Mataram radio Hindustan RJ Rajni लेकर आई आपके लिए दुनिया का एकमात्र ऐसा मंदिर जहाँ होती है इंसान के रूप में गणेश जी की पूजा। भगवान गणेश को समर्पित देश भर में आपको कई अनोखे और प्रसिद्ध मंदिर मिल जाएंगे। हर मंदिर की अपनी एक खासियत और पौराणिक महत्व जुड़ा हुआ है। इन्हीं मंदिरों में से एक मंदिर तमिलनाडु के तिरुवरूर जिले में स्थित है। यहाँ स्थापित गणेश मंदिर देश के अन्य मंदिरों से एकदम अलग है। आपने ज़्यादातर मंदिरों में गज रूप में ही गणेश प्रतिमा देखी होगी, लेकिन इस मंदिर में गणेश की प्रतिमा एक नर के रूप में विराजमान है। इसे आदि विनायक मंदिर के नाम से जाना जाता है। उनके मानवीय चेहरे के कारण इस आदि विनायक के दिव्य रूप को नर मुख विनायक के नाम से भी जाना जाता है। गजानन या हाथी के चेहरे वाले देवता भगवान श्री गणेश बनने से पहले यह भगवान गणेश का दिव्य रूप था। ऐसा माना जाता है कि एक बार भगवान शिव ने गुस्से में आकर श्री गणेश जी की गर्दन को धड़ से अलग कर दिया था, जिसके बाद गणेश को गज का मुख लगाया गया था। तब से उनकी प्रतिमा इसी रूप में हर मंदिर में स्थापित होती है। लेकिन आदि विनायक मंदिर में गणपति का इंसान का चेहरा होने का कारण यही है कि भगवान का गजमुख लगने से पहले उनका मुख इंसान का था, जिस वजह से उनकी पूजा इस रूप में यहाँ की जाती है। मंदिर के पाँच फुट ऊंचे राशि देवता नंद्रुयन विनायक अपनी कमर के चारों ओर एक नागभरणम सुशोभित करते हैं। मंदिर के पूर्वी प्रवेश द्वार पर उनके सामने एक नागनंदी है। सातवीं शताब्दी के तमिल विद्वान समंदर ने अपने पतिकम में मंदिर के पीठासीन देवता की प्रशंसा की थी, जिससे यह संकेत मिलता है कि यह सिरापल्ली या तिरुचि के सबसे पुराने मंदिरों में से एक है। भगवान गणेश की शानदार ढंग से उकेरी गई ग्रेनाइट की मूर्ति वास्तव में मनोरम है। उन्हें कुल्हाड़ी पकड़े हुए देखा जा सकता है, जो सभी इच्छाओं के विनाश का प्रतीक है। एक रस्सी जो किसी को भी वासना के कीचड़ से बचाने की इच्छा का संकेत देती है। मोदक आध्यात्मिक जीवन के आनंद में पुरस्कार का प्रतिनिधित्व करता है और कमल इस बात का प्रतीक है कि सभी सर्वोच्च प्राप्त कर सकते हैं। आत्मज्ञान की स्थिति। भगवान गणेश का पेट इस विचार को व्यक्त करता है कि पूर्णता का आदमी जो भी अनुभव करता है उसे ग्रहण और पचा सकता है। भोजन के एक समृद्ध संग्रह के बीच भगवान के सामने बैठा छोटा चूहा इस बात का संकेत देता है कि एक पूर्ण मनुष्य चूहे की तरह अपनी इच्छाओं पर पूर्ण नियंत्रण रख सकता है। छोटे मंदिर के अंदर आदि शंकर ऋषि, वेदव्यास, देवी गायत्री, सदाशिव ब्रह्मोन्द्र और संत पट्टीनाथर की मूर्तियां हैं। मंदिर के ट्रस्टी ऋषि राम रथिनम के अनुसार कांची परमाचार्य किले के थायमनावर की ओर उच्ची पिल्लयार मंदिरों में प्रार्थना करते थे। जब वे लगभग साठ साल पहले मंदिर गए थे तो उन्हें सुझाव दिया गया कि मंदिर में प्रतिदिन वेदों का पाठ किया जा रहा है, जिसका पाठ विद्वानों द्वारा किया जा रहा है। गुरुवार को आदि विनायक के लिए पूजा की जाती है। हिंदू शास्त्र के अनुसार इन अनुष्ठानों को करने के लिए सात स्थान हैं: काशी, रामेश्वर, श्री वांचियम, थिरुवेनकाडु, गया, थिरवेणी संगमम, थिलथरपनापुरी। इस स्थान को काशी या रामेश्वर के समकक्ष माना जाता है। आदि विनायक का मंदिर मुक्तेश्वर के मुख्य मंदिर के ठीक बाहर है। भगवान शिव द्वारा पार्वती द्वारा बनाए नरमुख विनायक का सिर काटने और फिर उसके सिर को हाथी के सिर से बदलने की कहानी सबसे अधिक जानी जाती है। लेकिन बहुत से लोग यह नहीं जानते कि भगवान शिव ने अपने सैनिकों को निर्देश दिया था कि जो भी उत्तर दिशा की ओर सिर रखकर सोता है उसका सिर ले आए। टुकड़ी ने एक हाथी को उत्तर की ओर सिर करके सोता हुआ पाया। भगवान शिव ने बालक का नाम गणपति रखा, जिसका अर्थ है अपने सैनिकों का सेनापति। उन्होंने वरदान दिया था कि कुछ भी नया शुरू करने से पहले सभी के द्वारा गणपति की पूजा की जाएगी। आदि विनायक मंदिर में न केवल श्री गणेश की पूजा होती है, बल्कि यहाँ शिव और माँ सरस्वती जी की भी पूजा की जाती है। वैसे इस मंदिर में खास तौर पर शिव की ही पूजा की जाती है, लेकिन यहाँ आने वाले भक्त आदि विनायक के साथ साथ माँ सरस्वती का भी आशीर्वाद लेने जरूर आते हैं। पौराणिक कथा के अनुसार भगवान राम राजा दशरथ का अंतिम संस्कार करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन हर बार जब वह प्रार्थना करते तो चावल के चार गोले, जिसे पिंडम कहा जाता था, वह उनके सामने रखते थे, जो कीड़े में बदल जाते थे। इससे निराश होकर उन्होंने भगवान शिव से प्रार्थना की, जिन्होंने राम को मंथरावनम, जो कि इस स्थान का पुराना नाम है, जाएं और वहां प्रार्थना करें करने की सलाह दी। भगवान राम ने इस मंदिर का दौरा किया और पिता दशरथ की आत्मा के उद्धार के लिए शिव जी की पूजा की। उनके आश्चर्य के लिए चार पिंडम चार लिंगम बनाए गए। ये लिंगम यहाँ मुक्तेश्वर मंदिर में स्थापित हैं, जो आदि विनायक के मंदिर के पास हैं। आज भी भक्त इस मंदिर में जाते हैं और पितृदोष से छुटकारा पाने के लिए प्रार्थना करते हैं। मंदिर से जुड़ी पौराणिक मान्यताएं। भक्तों का मानना है कि महागुरु अगस्त्य स्वयं प्रत्येक संकटहार चतुर्थी के दिन आदि विनायक की पूजा करते हैं। यह भी माना जाता है कि यहाँ गणेश जी की पूजा करने से पारिवारिक रिश्तों में शांति आती है। विनायक के आशीर्वाद से बच्चों की बुद्धि तेज होती है। बने रहें हमारे साथ radio hindustan पर। सबको सिखाएं पेड़ लगाएं, सबको सिखाएं जल बचाएं।